Hello friends, welcome back to my channel. आज जो हम नोटिफिकेशन डिस्कस करने वाले हैं, इस नोटिफिकेशन में देखेंगे कि इसके नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, पे स्केल क्या है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है और भी सारी चीज़ें मैं डिस्कस करूंगा इस नोटिफिकेशन में। और यदि आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आपको ऑन टाइम government job का नोटिफिकेशन मिलते रहे, क्योंकि मैं इस चैनल पे पर डे एटलीस्ट वन या टू government job का नोटिफिकेशन अपलोड कर ही देता हूँ, तो इससे आपको अच्छी खासी बेनिफिट्स मिलने वाली है, राइट। तो चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन को। आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन जो है आपका, यहाँ पे आप देख सकते हो 3479 वैकेंसी है, तो अच्छी खासी वैकेंसी है, राइट। और ये वैकेंसी टीचर वाला है, राइट। ये आपका एकलव्य मॉडल रेसिडेंटल स्कूल में आई हुई, राइट। और ये आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी स्टेट में आई थिंक आपका जो है कुछ स्टेट में वैकेंसी है, राइट, अलग अलग स्टेट में है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आंध्र प्रदेश में टोटल 117 वैकेंसी है, राइट। छत्तीसगढ़ में आपका 514 वैकेंसी है, गुजरात में आपका 161 वैकेंसी है, झारखंड में 8 है, जम्मू एंड कश्मीर में 208 है, राइट। और यहाँ पे मध्य प्रदेश में आपका 14 है, महाराष्ट्र में 1279 वैकेंसी है, राइट। मणिपुर में आपका जो है 216, मिजोरम में आपका 40 है, उड़ीसा में 10 है, राजस्थान में 144 है, सिक्किम में आपका 316 वैकेंसी है, तेलंगाना में 44 है, त्रिपुरा में 262 है और उत्तर प्रदेश में आपका जो है 58 है, उत्तराखंड में आपका जो है यहाँ पे उत्तर प्रदेश में आपका जो है यहाँ पे 58 है, राइट। और नहीं यहाँ पे 79 है और उत्तराखंड में आपका 9 वैकेंसी है, राइट। त्रिपुरा में आपका यहाँ पे 58 वैकेंसी, राइट। तो टोटल वैकेंसी आप देख सकते हो यहाँ पे। और यहाँ पे आप देख सकते हो प्रिंसिपल में टोटल वैकेंसी आपका सभी स्टेट को ऐड करके 175 है, राइट। और आपका जो वाइस प्रिंसिपल है, वाइस प्रिंसिपल इसमें 116 वैकेंसी है, राइट। और आपका जो है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो आपका 1244 वैकेंसी है, राइट, और अच्छी खासी वैकेंसी है। और ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर में 1944 वैकेंसी है, राइट। टोटल 3479 वैकेंसी है, तो अच्छी खासी वैकेंसी है, आप फॉर्म फिल कर सकते हो, राइट। और इसका क्वालिफिकेशन जो होगा मैं आपको बता दूं, इसका क्वालिफिकेशन आपका जो होगा, जो स्टूडेंट प्रिंसिपल में फॉर्म फिल कर रहे हैं, राइट। तो प्रिंसिपल के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो मास्टर डिग्री होना चाहिए, राइट। और इसमें जो है मास्टर डिग्री में एटलीस्ट 45% रिजल्ट के साथ होना चाहिए, राइट। एंड बीएड होना चाहिए आपका, राइट। और इसमें आपका थोड़ा बेसिक वर्किंग है आपका कंप्यूटर में, राइट, बेसिक वर्क होना चाहिए कंप्यूटर पर, राइट। और जो स्टूडेंट वाइस प्रिंसिपल में फिल कर रहे होंगे, राइट, और इसमें भी मास्टर डिग्री होना चाहिए 50% के साथ, राइट। और बीएड टीचिंग होना चाहिए, टीचिंग डिग्री, राइट, और बेसिक कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए, राइट। और जो स्टूडेंट यहाँ पे आपका जो है पोस्ट, यहाँ पे आप जैसे पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए, उसके लिए यहाँ पे आपको जो है डिग्री होना चाहिए, राइट, बैचलर डिग्री, राइट। और, और इसमें जो ट्रेंड और टीचर, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर है, राइट, इसके लिए जो फॉर्म फिल करेंगे तो उसको यहाँ पे बैचलर डिग्री होना चाहिए, राइट। पोस्ट ग्रेजुएट में आपका जो है मास्टर डिग्री ही होना चाहिए क्वालिफिकेशन। और जो यहाँ पे आपका ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर है, इसके लिए आपका जो है बैचलर डिग्री होना चाहिए 50% मार्क्स के साथ, राइट। और, और इसमें हम लोग देख लेते हैं, राइट, इसमें आपका एक्सपीरियंस होगा, जैसे प्रिंसिपल के लिए तो प्रिंसिपल के लिए भी एक्सपीरियंस होना चाहिए कुछ, जैसे 2 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपका प्रिंसिपल का, राइट। और वाइस प्रिंसिपल में भी एक्सपीरियंस है 2 ईयर का, राइट। और यहाँ पे आपका जो फॉर्म फिल होगा आप देख सकते हो, देख सकते हो यहाँ पे फर्स्ट अप्रैल से थर्टी अप्रैल तक फॉर्म फिल कर सकते हो, राइट। तो अभी आपके पास टाइम है, टोटली 1 मंथ टाइम है, तो आप फॉर्म फिल कर सकते हो, राइट। और यहाँ पे फॉर्म फिल करने के लिए आपको इस वेबसाइट पे जाके फॉर्म फिल करना है, राइट। और, और हम लोग देख लेते हैं इसमें क्या है। तो इसमें अच्छी खासी वैकेंसी है, राइट। तो और सभी स्टेट में आई हुई है, अलग-अलग नंबर ऑफ वैकेंसी है सभी स्टेट में, राइट। और, और इसमें कुछ नहीं है, इसमें सीबीटी आपका जो एग्ज़ाम होगा, राइट, एग्ज़ाम होगा, सीबीटी टेस्ट होगा, राइट, उसके बेसिस पे इसमें सिलेक्शन है, राइट। और इसमें कुछ नहीं है। और यदि आपको इस नोटिफिकेशन में कोई भी डाउट हो, राइट, फॉर्म फिल करने में हो या इस नोटिफिकेशन में, इस नोटिफिकेशन के बारे में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हो, राइट। मैं आपको पर्सनली कमेंट के थ्रू सजेस्ट करूँगा, राइट। तो thank you for watching this video.